अमन नमस्ते सर जी अमन आपको बहुत बहुत बढ़ाई और आपके उजवल भविश के लिए भी अनेक अनेक शूप कामनाई दन्यवाद सर जी बहुत कुछी होई दिद्ध अपने अपने नाम के अनुसार सारे देश का मन भर दिया है आपकी मैनत थी जो इतने अर एक सवीदा दी टोपस ने और साही ने आपने भी जो सब की मैनत आया जी और बहुत कम खिलाड़ी ऐसे होते हैं जिनके लिए आपका जीवन बहुत ही प्रेड़क है एक तो आप सबसे छोटी आउक है हमारे अटलेट है जो इस प्रकार से मेडल लेकर क्या रहे हैं आप सबसे छोटी आउक है और इसके लिए बापके लिए तो इतना जीवन इतना लंबा समय आपके पास है मैं मानता हूं आप देश को फुशियों से भर देंगे हाँ जी दोजाए ठाइस में जी ओलम्पिंग में गोल्ड लिया आउंगे पूरी वह पूरी मैंद करेंगे जी ओलम्पिंग में गोल्ड के लिए मुझे पुरा विश्वाब है आप सफल होने वाले हैं और आपने जीवन में भी बहुत संगर्ष किया माबाप खोने के बाद भी आप बिल्कुल जीवन में टटे रहें यह बहुत ही प्रेरक जीवन है आपका ए Board यómo हाजी संगर्ष तो जी एक सब न करना पड़ा जी खीर ना किसी किते आप शाङर सक करो जी वोगी ृक्मरत की सेबाम हम लगे आप लोग तो तो पूइंड में आप न रात को सोते हैं न आप दिन किसले कितनी थषन जो तो भी आप तो मादान में जाके महरत करते हो तब जाकर के यहां पहुंचते हो आजी वहां सब साथ कुल को क्या लग रहा है क्योंकि मुझे लगता है साइद पुरुशों में तो आप ही हैं जो कुस्ति के मादान में आगे आए हाँ जी मतला एक वाली फाई हुआ था जी पुरुशों में तो बस यह इस हो से था था बयार बार रेस्लिंग में मैडल आता तो अब की बात यह जिम्मेवारी है तो मैडल दिलाने की तो मैं अपना पूरा सो पोसेंट ती आजी नहीं वाकर ही आपने बहुत बहुत नहीं लगन से काम किया और देश को जो आशा थी उसको भरने के लिए आपने भरफूर काम किया है आज में देश वासियान उमी रैस्लिंग वड़ान तो जी गोल्ड की थी पर वो नहीं ले पाइपर पर दोजार थाइस में जरूर लाओंगी थी आप देखिए आप गोल्ड हो सिल्वर हो ब्रॉंज हो आप उस चिंता को छोड़ दीजिए आपने देश को बहुत दिया है और देश वासी हर कोई सेना तान करके अमन का नाम ले रहा है आपने इतनी सिधी और बहुत छेटिवाई में सिधी पर आई है इब बैदो जी कुछ नहीं दिया इबे तो बहुत कुछ देना थी देश तेव बे तो कि नहीं नहीं मुझे पराब रोजा है जिसका एसास अपना होता है नहीं होतीता ही है चलिया मन मुझे बहुत अच्छा लगा आपने देश का नाम रोशन किया है और आपका जीवन देश के नव जवानों के लिए बहुत बटी प्रेणा बनेगा